किसान भाइयों नमस्कार, एक बार फिर से मैं आपका स्वागत करता हूं karunesh agriculture में। तो किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गेहूं में पहली सिंचाई तो लगभग कंप्लीट हो चुकी है। अब बात करेंगे दूसरी सिंचाई का कितने दिन में करें और उसके बाद कौन-कौन से खाद डालें जिससे कि हमारे पौधे का सही तरीके से विकास हो सके और जो खाद मैंने पहली सिंचाई में नहीं डाल पाए हैं वो दूसरी सिंचाई में हम डालकर कैसे अपने पौधे को अच्छी तरीके से कल्लों का विकास कर सकेंगे। आपके पौधे में ग्रोथ होगी और आपके पौधे से सही तरीके से फुटाव होगा। तो बने रहे हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए। उससे पहले थोड़ी सी रिक्वेस्ट है, अगर हमारे चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल घंटी ज़रूर दबा लें ताकि हमारे वीडियो आप लोगों को हर रोज़ देखने को मिले। तो किसान भाइयों, बात करेंगे आज आपको कि आपके खेत में मैग्नीशियम की कमी है या जिंक की कमी है या बोरोन की कमी है या ferrous sulphate की कमी है या मैग्नीज की कमी है। तो आज सारे पोषक तत्व की कमी हम कैसे दूर करेंगे, इसी टॉपिक पर हम बात करेंगे। तो किसान भाइयों, जब आपकी फसल 40 से 45 दिन की हो जाती है तो उसमें दूसरी सिंचाई कर देते हैं। इस तो उसके बाद किसान भाइयों, आपको जो हम फर्टिलाइज़र को बता रहे हैं इसका अगर आपने इस्तेमाल कर लिया तो आपके पौधे से ज़बरदस्त फुटाव होगा और कल्लों का सही तरीके से विकास होगा। तो आपको लेना है मैग्नीज। मैग्नीज किसान भाइयों लेनी है 500 ग्राम और जिंक सल्फेट जो आता है 33% वाला, इसको लेना है आपको 700 ग्राम। मैग्नीशियम सल्फेट जो आता है किसान भाइयों, इसकी 1 किलोग्राम मात्रा लेनी है और बोरोन जो आता है किसान भाइयों 80 ग्राम मात्रा लेनी है आपको, इससे ज़्यादा इसकी मात्रा नहीं लेना है, नहीं तो आपकी फसल में नुकसान देखने को मिलेगा। जो ferrous sulphate आता है किसान भाइयों, इसको 500 ग्राम लेना है। किसान भाइयों, इन सब खादों को अलग-अलग बर्तन में अच्छी तरीके से मिलाकर और अपने से और 150 लीटर पानी में घोल बनाकर अच्छी तरीके से 1 एकड़ खेत को स्प्रे कर दें। किसान भाइयों, क्योंकि इनकी कमी रहती है तभी हमारी पौधे में सही तरीके से विकास नहीं हो पाता है, हमारी फसल जो है पीली रहती है और आपकी जो तो इसमें हमारी जो फसल में मैग्नीज की कमी होगी वो भी दूर हो जाएगी, मैग्नीशियम की कमी होगी वो भी दूर हो जाएगी। अगर आपने जिंक पहले से डाला है तो कोई बात नहीं, अगर जिंक सल्फेट नहीं डाला होगा तो भी आपकी जिंक की कमी होगी वो भी दूर हो जाएगी। साथ में बोरोन का भी आपकी कमी खेत में दूर हो जाएगी और ferrous sulphate की कमी भी दूर हो जाएगी। तो ये जो पांच हैं खाद, ये बहुत ही सही तरीके से आपको जितनी मात्रा बताई गई है उतनी ही मात्रा में आपको इस्तेमाल करना है और 100 से 150 लीटर में अपने 1 एकड़ खेत को स्प्रे कर देना है। अगर आपने दूसरे पानी के बाद इसका इस्तेमाल कर लोगे तो आपके पौधे से सही तरीके से ग्रोथ होगा और सही तरीके से फुटाव होगा और कल्लों की संख्या ज़्यादा से ज़्यादा होगी। जितने कल्ले उतने ही बालियाँ आएंगी और जितनी बालियाँ होंगी उतना ही ज़्यादा आपके खेत, खेत से उत्पादन मिलेगा। तो उम्मीद है किसान भाइयों हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर लें।